समय रहते अगर हम अपने बीजों को लगाते हैं तो वो बहुत समय से ही अंकुरित हो जाते हैं और हमें बहुत अच्छी हार्वेस्टिंग देते हैं। तो मैंने अपने करेले, घिया, भिंडी और ककड़ी के सीड्स लगाए थे जो अंकुरित हो गए हैं और उनकी पौध तैयार हो गई हैं और मैं इन्हें जल्दी आपको इनका अपडेट दूँगी। और मेरे टमाटर भी पकने लग गए हैं। ये देखिए मेरे कितने टमाटर के पौधे हैं जिन्हें मैंने लगाया था सर्दियों में और ये मेरे को बहुत अच्छे से हार्वेस्टिंग दे रहे हैं और अभी तक मैंने बिल्कुल भी टमाटर नहीं खरीदे हैं। तो मैं रोज़ इनसे बहुत सारे टमाटर लेके जाती हूँ। तो ये देखिए मेरा बोगनविलिया का प्लांट भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करना स्टार्ट हो गया है। तो गर्मियाँ हैं, गर्मियों में ये बहुत तेज़ी से ग्रो करता है और मैं इसकी बहुत सारी कटिंग्स तैयार करूँगी, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि मैंने इसकी कटिंग्स कैसे लगाई। और मैंने कुछ कनेर की कटिंग लगाई थी जिन्हें मैंने अब गमलों में तैयार कर लिया है और कुछ जो है मेरी अभी रेडी हो रही हैं, ये देखिए। तो कनेर की कटिंग को लगाना बहुत ही ईजी है, मैंने इसका वीडियो पहले भी बहुत बार शेयर किया है, तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसकी वीडियो कैसे डाली है। तो मैंने एक कटिंग और लगाई थी, वो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। मैंने कनेर की बहुत सारी कटिंग लगाई हैं जिनसे हम अपने ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं और गर्मियों में इनकी कटिंग ज़रूर लगाएं। मेरा कोलियस का प्लांट है, पता नहीं कैसे टूट गया है, बट मैं इसकी बहुत सारी कटिंग्स लगाऊंगी और मैं नए नए प्लांट तैयार करूंगी। अब ये पौधे हैं, ये तो हवा से टूट ही जाते हैं, इनका हम कुछ नहीं कर सकते हैं। और जो सदाबहार है उसमें अब फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है, तो आप भी इसके बहुत सारे प्लांट लगाएं, इसके फूल बहुत ही सुंदर लगते हैं और ये फ्लावरिंग करते रहते हैं। इसके बाद मैंने सोचा कि चलो थोड़ी सी हार्वेस्टिंग ही कर लेते हैं, तो मैंने टमाटर अपने तोड़ लिए हैं, मैंने बहुत सारे टमाटर तोड़े हैं आज। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।